अप्लेस विया गैंबलिंग गेम्स अप्लेड ऐसी जगह जहां पे गैंबलिंग गेम्स खेले जाते हैं वह होती है कशीनो यह नाउन है इसका मतलब होता है जुआ खाना मतलब ऐसे गेम्स जिसमें बेटिंग लगाई जाती है वह गैंबलिंग गेम्स होते हैं बेटिंग मतल A large dip pot used both in the oven and as a serving vessel एक ऐसा बड़ा सा बड़ा सा बरतन जो की ओवन में खाना भी पकाया जाता है और जो इसमें सर्व भी किया जाता है वह होता है casserole यह noun इसका मतलब होता है handy जैसे एक यह बनी picture है इसमें casserole है इसमें खाना बनाया भी जाता है और serve के लिए भी रखा जाता है A complete list of books books की complete list पहले से जो होती है वह होती है catalog यह noun इसका मतलब होता है जैसे कि किस तरीके से books read करनी है उन books की पूरी पहले से लिस्ट होती है वह एक catalog के रूप में होती है जैसे कि complete list को भी catalog बोलते हैं जैसे घर में colors कराने के लिए catalog दिखा जाता है कि किस तरीके color कराने और वह दिवारों में कैसे लगेंगे जिससे जब हम लोग मार्केट जाते हैं और कपड़े लेते हैं तो उसके पहले हम लोगो कैटलॉग दिखा जाता है कि यह कपड़ा पहनने में इस तरीगे कर लगेगा काजिंग ग्रेट डैमेज यह हता है कटास्ट्रोफिक यह जियर जब डिएक्टि इसका मतल होता है विनासकारी एक ऐसा लार्ज साब बरतन जिसमें की कुकिंग कियाती है ओपन फायर में वह होती है कॉल्डरॉन ये नाउने इसका मतला होता है कडाई जैसे कि ये बना हुए पिक्चर ये कॉल्डरॉन का पिक्चर है एसे सोलजर्स जो की गोडे में सवार लुके फायट करते हैं जी होते है कवैल्य यह नावन इसका मतला होता है घोड़ी ते डिखाए जाती है जैसे यह जो व Aww'll मतलब कववे की आवाज इसका अंसे होता हैнеiau नहीं होता है कहँ मतलब कहँ मतलब कहाँ för All कर दिए मित जो इनमेज दिखाई जा रहे इसमें जो कहर बोले वह कभवे일 प्लोनी इसमें इनमी ञाँ एक फाय जाते हैं ऻर्भी मतलब कर लोक्तिन के लिए वे होता है سीजफायर यह नहोंने इसका मतलब होता है युद्ध विराम या फिर शंघर्ष विराम जैसे कि युक्रेयन और रशिया में अभी भी सीजफायर नहीं हुआ है जैसे इस image में दिखाया जा रहा है कि अब लड़ाई बहुत हुई अब ceasefire किया जैसे अर्मेनिया और अजरबैजान में बहुत वार होने के बाद ceasefire हो गया The state of living unmarried जब unmarried जो रहते हैं वो कहते हैं celibacy ये नहुने इसका मतलब होता है ब्रह्मचर रहे जैसे ये सादू है ये celibacy के जीवन जीता है जैसे जो हनमान जीते उन्होंने अपनी पूरी लाइफ celibacy कीजी underground place for storing a other provisions मतलब एक ऐसा underground जगह है जहां पर या तो store किया जाता है या फिर other काम किया जाते है वह होता है cellar ये नहुने इसका मतलब होता है ताय खाना जैसे जो घर होते हैं उनके नीचे cellar बना जाते हैं जैसे कि इसमें दिखाया जा रहा है घर के नीचे cellar बना हुआ है जैसे पुरान जमाने के जो mysterious घर होते थे उसमें नीचे cellar बना जाते थे और ताजमहल को देखकर ऐसा आहिसा इमेज को होली ट्रिंटी चर्च सिमेट्री में दफनाया गया । यह एक ऐसा वेक्टी की जो कि हन्ड़ेड इयर और हो जाता है वो होता है संतेनेरियन ये नहून हने यह होती है centennial यह नाउन है इसका मतलब होता है शतापदी जैसे कि इंडिया जो है वो 1947 में फ्री हुआ था इसलिए 2047 में इंडिया की freedom की centennial मनाई जाएगी और centennial होगी anything tending to move away from center एक ऐसी चीज जो center से दूर जाती है वह होती है centri-pugal यह adjective है इसका मतलब होता है अपके इंडिया जैसे कि इस तरीके से अगर हम लोग बॉल को घुमाते हैं फिर एकदम तो छोड़ देते हैं तो वह दूर जाके गिरेगी मतलब उसमें centri-pugal force लगेगा art are writing on wax मतलब wax में लिखना मतलब कि mom में art करना या फिर कुछ लिखना वो होता है serography यह noun है इसका मतलब होता है mom पर नकाशी जैसे कि यह जो दिखाय जा रहे है serography है wax पे पुतले बनाए हुए rub apart are body to restore warmth मतलब body के किसी पार्ट को rub करना जिससे की गर्माहट आ जाए वह होता है चैफ यह word was का मतलब होता है रगड कर गर्माना जैसे की गर्मियों में color से चैफ होने लगता है नेक में जिससे बीपी लोन होने पर हाथ पैर को चैफ किया जाता है जिससे की उसमें गर्माह मतलब बहुत ज्यादा irritation होना humiliation होना disappointment होने में वह होता है शाग्रीन यह नावने इसका मतलब होता है जिन्जला इरिटेशन को ही शाग्रीन बोलते है जैसे कि इसमें जो इमेड दिखाई जा रही है एक irritated है शाग्रीन है a child who is believed to have been secretly exchanged एक ऐसा बच्चा जो यह belief करता है कि उसे secretly बदल दिया गया वह होता है changeling यह नावने इसका मतलब होता है बदला हुआ बच्चा a small building for Christian worship एक छोटी सी Christian worship की जग है वह होती है chapel यह नावने इसका मतलब होता है गिर जागर जैसे यह जो image है यह chapel की image है a charm that can influence other एक ऐसा charm जो कि दूसरों को influence करता है वह होता है charisma यह नावने इसका मतलब होता है आकर्शन जैसे कि रावबर्ट प्रास्ट की जो पॉयां में उसमें करिज्मा है जिसे पढ़ने में एकदम से खोर से जाते हैं बिल्कुल जैसे इसमें image दिखाई गई है जिसमें जो व्यक्ति है सारी सारे लोग इसकी बात तुन रहे हैं तो इसके अंदर एक करिज्मा है जैसे कि जो लेडी दिखा जा रहे हैं सब इसकी बात सुन रहे हैं तो मतलब इसमें करिज्माटिक लीडर्शिप है अब परसन फासली क्लेमिंग टू हैव इस्पिसल इसकिल एक ऐसा व्यक्ति जो की जूट बोलता है कि उसके पास इसकिल है यह क्या होता है इसका एंसर अब परसन फासली क्लेमिंग टू हैव इस्पिसल इसकिल एक ऐसा व्यक्ति जो जूटा दावा करता है कि उसके पास इसके पास इसकिल है वह होता है चाल लटन यह नाउन है इसका मतलब होता है धूंगी जैसे कि कई डॉक्टर ऐसे होते हैं जिनको मेडिसन के बारे में पत दयार फिसल मतल्ब होता है दरार वे होता है खाद मे ये नाउने इसका मतलब होता है खाई जैसे कि गरेट सिर्थ वैली यह यह अर्थ बहुता यह सब्रेइघण है यह जियो जिकल है द्चा में दिखाए गया राव का चैसिस है अपरसन इंपलाइट टुड़ाइब अप्राइव अ हाय कार एक ऐसा व्यक्ति जो कि अपनी कार जलाता है यह फिर दूसरे इक कर चलाता है वह होता है साफ़र यह नाउन है यह ड्राइवर को सफ़र बोलते हैं इसका मतलब होता है मोटर जैसे कि इसमें दिखाया गया एक साफर है यह हाम रीडिंग हाथ की रीडिंग करना हाथ देखकर फीूचर प्र्यीक्ट करना यह होता है किरो मंची नाउन है इसका मतलब होता है हस्ट्रेका विध्याय जिसे यहाथ दिखायागा बहुति लोग के रहोंंची का दावा करते है पर वो chat letter होते है, chat letter मतलब क्या होता है, पहले बताया था ना, a group of singers in a church, मतलब की church में जो एक singers का group होता है, वो ज्याथा choir, या noun meantis का मतलब होता है, गायक मंडली, जैसे कि इसमें दिखाया गया जा रहा है, बहुत से student एक साथ मिलके singing करने, इसकूल में भी एक साथ सिंगेंग करना या भी चर्च में ग्रूप में सिंगेंग करना वह होता है क्वायर और रूटीन टास्क इसपेसली या हाउस होल्ड वन एक ऐसे टास्क जो कि डेली किये जाते हैं से जातर घर के एक टास्क या फिर बाहर के भी टास्क जो डेली किये जाते हैं वे होते हैं चौर ये नाउन है इसका मतलब होता है दैनिक काम जैसे कि ये साथ में बटन वास करना या फिर जाड़ू पुछा लगाना ये सब चौर हैं मतलब डेली के काम हैं लेकिन करना अनिव लोन फ़र फार्मिन गोर्न हों प्लांज्ट थग एंड मुव इन डान्स जो की डान्स सिखाता है वह कोरीघाफर होता है यह नावनने नाउने इसका मतलब होता है इत्याज व्रत जैसे धोनी मुवी मैंन सिंग धोनी की लाइफ का क्रोनिकल रूप में दिखाया गया है कि कैसे क्रिकेट से स्टार्ट करते हैं फिर आगे बढ़ते हैं यह होता है क्रोनोलोजी यह नाउने इसका मतलब होता है कालकरम मतलब की जिस तरीके से घटनाएं गटित हुई है उस तरीके से उनको लगाना वो क्रोनोलोजी होता है जैसे मुगल बन्स की chronology में सबसे पहले बाबर आया, फिर हुमायु आया, फिर अकबर आया, यह chronology है An instrument of far measuring the time accurately, मतलब कि एक ऐसा instrument जिससे की time accurately ना पा जाता है फिर होता है chronometer, यह noun है, इसका मतलब होता है ठीक समय बताने वाली घड़ी, especially जो घड़ी होती है जो जिसमें second case होई हैं और यह minute case होई होती है, यह होता है chronometer भी इसको कहते है Rude in mean, spitted and surely way, बहुत यहादा rude होना, वह होता है checklist, यह adjective है, इसका मतलब होता है abadr, जैसे कि यह जो लड़की दिखाई जा रहे है, इसका behavior चर्लिस लग रहा है जैसे husband घर में आता है और अग्दम से गुश्य लग लेता है, तुम बहुत मोटी लग रही है, तो यह husband का चर्लिस behavior है, जैसे कि आज कल के बच्चों से बोल डो कि फोन ना चलाओ, तो तुम भी ना चलो, तो बच्चों का यह चर्लिस behavior है, चर्लिस reply है extreme self confidence, मतलब बहुत ही ज़्यादा, खुद पे confidence होना, वो होता है hoodspa, यह noun है, इसका मतलब होता है दुश्याहश, जैसे जिसकी government job लग जाती है, उसके अंदर एक hoodspa आ जाता है, जैसे boss की बात के बीच में काट देना, एक hoodspa का सानीन है, कि मतलब एक दुश्याहश कर दिया the use of many words, where only a few are necessary, जहाँ पर किवल एक दो words बोल के काम चल सकता है, सही से हो सकता है, वहाँ पर बहुत सारे words बोले जाना, बोले जाना, वो होता है circumlocation, यह noun है, इसका मतलब होता है, सब्द बहुलेता, जैसे कि इसमें दिखा जा रहा है, एक लड़का है, वो bla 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 bla, बोले जा इसका मतलब होता है, परिष्टित्की, जैसे कानूनी टार में details होती है, बहुत सारी information होती है, यह indicate करती है, कि यह बात सही है, लेकिन प्रूफ नहीं कि जा सकती, जैसे परिष्टितियां ऐसी होती है, जिससे कि यह बोला जा सकता है, कि इस वेक्री ने खून किया है, लेकि इसका एंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, अब वीडियो पसंद आई गई है, तिसे लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अपने फ्रेंट के साथ सेयर भी कर दें, इस टिपकली वन आउन हाई ग्राउंड अबोव अ सिटी, मतलब सिटी से जाने बनुए है, जैसे इस पिक्चर में एक सिड्डल दिखाये गए है, making a loud and confused voice, बहुत ज़्यादा loud और confused, जो wise होती है, clamorous, यह adjective इसका मतलब होता है, kolahal poon, जैसे कि clamorous mob होती है, जैसे ilahabad के मेले में बहुत ज़्यादा clamorous mob होती है, जैसे इस पिक्चर में दिखाये गए है, बहुत सारी लोग है, वहाँ पे सब आवाज करेंगे, तो एकदम clamorous voice होगी, we are up small confined places, बहुत ज़्यादा छोटी और confined जगए का जो डर होता है, वह होता है, क्लास्टोफोबिया, यह down है, इसका मतलब होता है, बंद जगए का डर, जैसे जिसे को क्लास्टोफोबिया है, हो अगर lift में जाता है, और lift बंद हो जाती है, तो उसे अंदर से shuffle position होने लगती है, जैसे यह image में दिखाया गया है, एक लड़की है, वो छोड़े से जगए पर है, तो उसे डर लग रहा है, customers collectively, मतलब बहुत सारे customers जो एक सास होते हैं, वह होता है clientele, यह noun है, इसका मतलब ह होता है, जैसे बार में clientele आते जाते हैं, बहुत सारे clients आते हैं, a small compartment in an aircraft for the pilot, pilot के लिए एक छोटी से जगह है, जहां से वो अपने aircraft को control करता है, जो होती है cockpit, यह noun होने, इसका मतलब होता है, वाय यान में चालग कच, जैसे कि इसमें दिखाया जा रहा है, यहां से वो control करता है, अपने aircraft को, a drink usually made from a mixture or one a mole alcoholic drinks, एक से ज़्यादा या एक से ज़्यादा alcohol को mix करके, जो drink बनाई जाती है, वह होती है cocktail, यह noun होने, इसका मतलब होता है message, शराब, an instruction that is added later to a will, मतलब किसी will में, बाद में instruction add करना, वह होती है, कोडशी या noun है, इसका मतलब होता है, वशीहत न अगर कोई will या वशीहत बना देते हैं, उसके बाद उसमें कोई changes करना होता है, तो cortisol form भरना पड़ता है, जैसे मोहन की दादी है, इन्होंने मरने से पहले अपने वशीहत में cortisol add करा, मतलब कि कुछ फरिवर्टिं किया, threat to get someone to agree to something, मतलब किसी को agree होने के लिए threaten करना, ड़राना, दम करना होए होता है, यह noun है, इसका मतलब होता है, जोर जवर जश्ति करना, और यह noun है, course का ही noun बनाए गया है, जैसे कि बहुत सारे लोग है, वो इसको में bully करते हैं, और student से पैसे लेते हैं, जैसे कि Robert, जो है, वो राहगिरों को course करके उनसे पैसे ले लेते हैं, और collection up slaves, मतलब कि जो slaves होते हैं, जो गुलाम होते हैं, उनका जो collection होता है, वो होता है, काफल, यह noun है, इसका मतलब होता है गुलामों का काफिला, जैसे कि इसमें पिक्चर में दिखाया जा रहा है, लामन्स की नहीं रखे थी सरका में स्टेंसल विदाउट अपारेंट काजूल कनेक्शन मतलब कि बिना किसी कनेक्शन के पहले से जो कनेक्शन नहीं फिर भी इस ते घटे तो जाती है वह होता है को इंसिडेंस यह नाओन इसका मतलब होता है चाहिए हो दो या दो से अधिक घ मैं में इसका मतलब होता है को और तल Salvador को बछुण के तांस की किसी किस्तिना की सब्सक्राइब करने तक है अधिक गरेंस पमेंटलव बर दच गयंगें ऑपस लिए अधियुट रखद से अधिना को जेसे हमें चकर्वा को ना च्यासर एक दो हला कपेड़ जैसे कि हमलेट अपने फादर से कोलो रोकी की जैसे कि इस पिक्चर में दिखाया जा रहा है यह लोग आपस में को लोकी करता है है अज जा इगंटिक इस्टैच्यू यह होता है इसका मतलब होता है विशाल मुष्टी जैसे कि यहां पर सर्दावलब बाई पटेल की एक कोलोसस दिखाई जा रही है और जो बहुत इंपोर्टेंट और इंप्वेंशल परसन होता है वह भी कोलोसस होता है जैसे कि सुभास चनुबोष एक कोलोसस थे इसका मतलब होता है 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 इसका मतलब होत money given to as and on sales मतलब किसी भी चीज को बेचने में जो मनी मिलती है वो होती है कमिशन यह नाउन इसका मतलब होता है दला ली जैसे कि प्लॉट बेचने में दला कुछ परसंट कमिशन मिलता है जैसे कि इसमें दिखाय जा रहा है कि कमिशन मतलब पैसे दिना पीपल हो बिलांग टुदा सेम कंट्री ऐसे वेक्टि जो सेम कंट्री में रहते हैं इसका आइंसर आप लोगो कमेंट बॉक्स में देना है अब वीडियो पसंद आई गई है तिसे लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने फ्रेंड के साथ सेयर भी कर दे पीपल हो बिलांग टुदा सेम कंट्री इसका एंसर हम लोग हमने पहले वाली वीडियो में पूछा था इसका एंसर होगा compatriots, यह नाउने, इसका मतलब होता है हम वतन, ऐसे लोग जो एक country में रहते हैं, वो compatriots होते हैं, जैसे कि इसमें दिखाय जा रहा है, और जैसे कि foreign में कोई compatriots मिल जाता है, तो बहुत happy होती है, मतलब कि अपने वजन का, अपने जहां पे हम लोग रहते हैं, जहां से belong करते ह हैं, वहां का कोई वक्ति है, master आप से अर्मनीज, जो कि से अर्मनीज को चलाता है, वह होता है, compare, यह नाउने, का मतलब होता है, कारिकरम उद्गुश, जैसे कि जो anchor हैं उनको compare बोलते हैं, जैसे कि इसमें मनिस पॉल दिखाय जा रहा है, एक compare, और यह ही decide करते हैं कि performance में, कौन से performance होगी, satisfied with no desire to change or improve, जो कि अपने present situation में हैपी रहता है, और उसमें ना कोई विस होती है, और ना ही वो कुछ change करना चाहता है, वह होता है, complacent, यह adjective है, इसका मतलब होता है, आहत्मी शंतुस्त, जैसे कि इस image में दिखाया जा रहा है, यह complacent है, जैसे कि S.S.C. में इसका मतलब होता है, जैसे कि इस image में दिखाया जा रहा है, जो complete करता है, जैसे this is, यह word अधूरा है, इसको पूरा करने के लिए, this is boy, this is girl, यह चीज लगाना पड़ता है, यह होता है, compliment, one who sets type for books, newspaper, etc., ऐसा वेक्ति जो कि books के लिए, फिर newspaper के लिए, type, decide करता है, कि font type, या फिर उसके किस तरीके से print करना है, यह decide करता है, जो composing machine में, वो होता है, compositor, यह noun है, इसका मतलब होता है, अच्छा योजक, having too much pride in yourself, जिसे खुद में बहुत ज़्यादा गहमंड होता है, और जो उसने किया, उस बात में बहुत ज़्यादा गहमंड हो होता है, conceited, यह adjective है, इसका मतलब होता है, अभिमानी, जैसे कि इस image में दिखाया जा रहा है, और जैसे job लगने के बहुत साहे लोग BMW से उतरते हैं, एकडम conceited look देते है, arrogance वाला, वो होता है, conceited, capable, being imagined, ऐसी चीछ जो कि imagine की जा सकती है, वो होती है, conceivable, यह adjective है, इसका मतलब ह credible, living together, up a man and woman without being married, एक man और एक woman का बिना marriage के साथ रहना, वह होता है, concubinage, यह noun है, इसका मतलब होता है, विवा के बिना साथ रहना, जैसे कि living में रहना, वो भी होता है, concubinage, an apartment building in which each apartment is owned separately, ऐसी building, जिसमें की, जो बड़ी से building होते हैं, जिसमें एक एक flat होते हैं, और अलग-अलग लोग रहते हैं, जैसे PG में, वो होता है, condominium, यह noun है, इसका मतलब होता है, flat, जैसे कि इसमें दिखाया जा रहा है, इमिज में एक बड़ी से building हैं, इसमें अलग- suite, ऐसा factory जो कि या तो suite बनाता है, या फिर बेटता है, वो होता है, confectioner, यह noun होन है, इसका मतलब होता है, मिठाई बेचने वाला या फिर मिठाई बनाने वाला, जैसे कि इसमें दिखाया जा रहा है, यह confectioner है, to official take something away from somebody, कि सानूनी रूप से कोई चीज किसी व्यक्त से ले लेना, वो होता है, confiscate, यह verb है, इसका मतलब होता है, जब्त करना, जैसे कि इस image में दिखाया जा रहा है, जैसे bankrupt हो जाने में, bank ने मोहन की घर को confiscate कर लिया, मतलब जब्त कर लिया, flammable, मतलब flame मतलब होता है, आग, जैसे गया चूले में flame निकलती है, तो यह होता है, conflagrant, इसका मतलब होता है, जलता हुआ, flame, flammable मतलब jalan seal होता है, इसके synonyms में conflagrant आता है, और जैसे burning होना, place where two are more river meet, ऐसी जगह जहां पर दो या दो से अधिक rivers मिलती है, वह होता है confluence, यह noun, इसका मतलब होता है, जैसे कि अलहाबाद में शंगम होता है, जैसे यह दिखा जा रहा है, pertaining to an individual from birth, मतलब कि जो जर्म से मिली होती है, वह होता है, congenital, adjective है, इसका मतलब होता है, जर्म जात, जैसे कि कोई कोई बिमारिया होती है, वह भी जर्म से मिली होती है, वह congenital, disease होती है, जैसे कि आज का color होता है, वह congenital होता है, a gathering at a religious place, एक ऐसी सबह जहां बहुत सारे लोग मिलते हैं, पूजा पाट करने के लिए, अपने धर्मिक कारी करने के लिए, वह होती है, congregation, यह noun, इसका मतलब होता है, धर्मिक शहभादे से कि इसमें दिखा जा रहा है, एक congregation हो रहा है, an opinion formed on the basis of incomplete information, ए अब वीडियो पसंद आई गई है, तो इसे like कर दें और चैनल को subscribe कर दें, और अपने friends के साथ share भी कर दें, an opinion formed on the basis of incomplete information, किसी भी incomplete information के basis पर opinion बना लेना, या फिर निसकर्स निकाल लेना, वह होता है, conjecture, यह noun है, इसका मतलब होता है, निरादार कल्पना, जैसे कि cricket में क्या score रहेगा, इसका conjecture बना लेते हैं हम लोग, a person who is expert in his field, एक ऐसा वेक्री जो कि अपने field में expert होता है, वह होता है, कौने सर, यह noun होने, इसका मतलब होता है, विशे शग, जैसे कि प्रभु देवा डांस में कौने इश्या रहें, जैसे कि अरजीत सिंग सिंगिंग में कौने इश्या रहें, failing inside which tells you what is right and what is wrong, एक ऐसे failing, जो कि यह बताती है, कि क्या सही है और क्या गलत है, वह होती है, consigns, यह noun है, इसका मतलब होता है, अंतरात्मा, जैसे कि अपने consigns से पता करना चाहिए, कि कौन सा political leader सही है, कौन सा नहीं, ना कि दूसरों की बातों में, या फिर social media म हमें कोई भी काम लाइफ में करना चाहिए, तो अपने consigns के recording करना चाहिए, ना कि दूसरे के बातों में आकर, guided by one sentence of duty, यह होता है, consigns, यह adjective है, इसका मतलब होता है, कर्टब विनिस्ट, मतलब अपने duty के लिए बहुत ही ज़्यादा कर्टब विनिस्ट रहे, वह होता है, consigns जैसे कि जो epigable कलाम थे, वो एक consigns लेडर थे, और हमें कोई भी job करनी चाहिए, वो consigns तरीके से करना चाहिए, a careful preservation and protection of wildlife, मतलब की wildlife का preservation और protection करना, यह होता है, conservation यह नावन है, इसका मतलब होता है, practical connection, जैसे कि बहुत से conservation groups बने होते हैं, conservation area बनी होती हैं, जैसे जो tiger है, वो बहुत कम होते जारे हैं, इसे लिए tigers का conservation किया जा रहा है, opposed to great or sudden change, मतलब कोई great या भी sudden change के जो against होते हैं, वो होते हैं, वो होते हैं, conservative, यह नावन है, इसका मतलब होता है, रूडिवादी, जैसे कि conservative thinking के लोग girls को बाहर काम करने नहीं जान देते हैं, conservative thinking के जो लोग होते है वो girls के कपड़ों को देखकर उनका character form कर लेते हैं, यह conservative होते हैं, comfort someone at a time of grief, मतलब किसी को grief के time में, sadness के time में, happy करना, वो होता है, console, यह verb इसका मतलब होता है, शनतामना देना, जैसे कि अपने end है, अगर कोई उसको parents ने दार्ट दिया है, और वो रो रही है, तो उसको console करते A group of stars that form a shape in the sky, star का एक ऐसा group जो की एक shape बनाता है, आकास में, वो होता है, constellation, यह noun है, इसका मतलब होता है, नचत्र, जैसे कि सब्तरशी एक constellation है, जिसमें की साथ stars होते है, साथ stars का एक group होता है, state of anxiety, बहुत जादा दर या घबराट होना, वो होता है, constellation, यह noun है, इसका मतलब ह होता है, घबराट, जैसे कि नीजर चोपड़ाओ को देखकर बहुत से जावलिन फ्रोर को, constellation होने लगता है, जिसके stage में जाने से पहले, या फिर इंटर्व्यू से पहले, constellation की feeling आती है, इसका मतलब होता है, विवश किया हुआ, इसका मतलब होता है, विवश किया हुआ, इ जैसे कि company की growth, high tax के कारण constrained हो गई, मतलब की अवरुद हो गई, extremely skilled, जो बहुत ही जादा skill होता है, skill जिसके पास बहुत ही जादा होती है, वो होता है consummate, यह adjective है, इसका मतलब होता है utcrest, जैसे कि बहुत से liar ऐसे होते हैं, जो consummate liar होती है, मतलब उनका जोट पकड़ना बहु जैसे कि जो coronavirus है, यह contagious disease है, क्योंकि यह एक व्यक्त से दूसरे में फैलता है, something made impure by exposure to polluting substance, मतलब किसी भी चीज़ को impure करने के लिए polluted चीज़े मिला देना होता है contaminated, यह adjective है, इसका मतलब होता है do shit, जैसे कि vehicle के दुवें के कारण जो AR हो contaminated हो गई है, belonging to the same time, जो same time से belong करते हैं, same time के होते हैं, वह होता है contemporary, adjective है, इसका मतलब होता है शमकाली, जैसे अकबर और बिर्बर contemporary थे, someone who is satisfied with life is general, जो अपने life से satisfied और बहुत happy होते हैं, वह होता है contented, यह adjective है, इसका मतलब होता है संतुष्ट, जैसे कि एक old man है, उसके face में contented smile है, क्योंकि उसे life में जो करना तो उसने कर लिया, इसलिए वह contented है, touching along the side are boundary, मतलब कि boundary और या फिर side को इदम touch करता हुआ, यह क्या होता है, इसका answer आप लोगों को comment box में देना है, अब वीडियो पसंद आई गई है, तिसे like कर दें और चैनल को subscribe कर दें, और अपने friends के साथ share भी कर दें, touching along the side are boundary, जो कि boundary या फिर sides को touch करता हुआ होता है, यह होता है, contiguous, इसका मतलब होता है, निकटवर्ती, जैसे कि इस image में दिखाया जा रहा है, एक road बनी हुए है, और ABC यह plot पड़े हुए है, यह plot की जो line है, वो road से contiguous है, यह contiguous property कहलाती है, जैसे कि दो राज की जो सिमाएं ह होती है, वो contiguous होती है, जैसे UP और YMP की सिमाएं contiguous है, a future event are circumstances which is possible but cannot be predicted with certainly, एक ऐसा future event या फिर कोई circumstances परिस्टती, जो की possible होती है, की हो जाएगी, लेकिन predict पहले से नहीं किया जा सकता है, वो होती है, contingency, यह नहीं होने, इसका मतलब होता है, अकश्मिक ता, जैसे कि एकड़म से अकश्मिक लीव लेनी पड़ती है, तो उसे कहते हैं, CL, उसका मतलब contingency leave, जैसे कि हम लोगों की कोई future में problem नहीं हो, इसलिए contingency plan बना लेना चाहिए, prohibited by law from being imported or exported, मतलब कानूनी रूप से जो चीज बेचने और खरीदने में रोक लगी होती है, वो होता है, contraband, यह नहीं होने, इसका मतलब होता है, वर्जित माल, जैसे कि इसमें दिखाया जा रहा है, और जैसे कि अपहीम दतूरा, यह सब एक contraband है, a man who is recovering from illness, एक ऐसा वेक्टि जो कि बिमारी से दिकवर होता है, दीरे दीरे, वह होता है, convalescent यह नहीं होने, इसका मतलब होता है, जैसे कि यह वेक्टि दिखाया जा रहा है, यह बिमारी से ठीक हो रहा है, तो convalescent है, एक ऐसी जगह जहां पे नंस मतलब बिच्छु लोग रहते हैं और काम करते हैं वह होती है कन्वेंट यह नाउन है इसका मतलब होता है मठ जैसे कि इस इमेज में दिखाया जा रहा है और जैसे कि धर्म साला कॉन्वेंट में दलाई लामा रुके हुए है किसी भी किंग को क्राउन पेनाने की जो शेयर मनी होती है वह होती है कौनेशन यह नाउन है इसका मतलब होता है रात दिलग जैसे कि इस इमेज में दिखाया जा रहा है और जैसे महाराना पताप का पहला कौनेशन गोगंडा में हुआ था लेकिन बिद्वत तरीके से उनका वों भलगर्ड दुर्ग में हुआ था है तो कनफर्म बिद्धाय। पाप Evidence मतलब कि Evidence की साहिता से जब कोई चीज कनफर्म की जाती है वह होती है यह वर्बस नियूष का मतलब होता है पूश्ती करना। जैसे कि कोर्ट में कोई भी चीज जब कोरोबरेट हो जाती है तब ही मानने होती है जैसे सूसल मेडिया में कोई भी न्यूज जो होती है उसको हम लोगों को तब ही मानना चाहिए जब हो कोरोबरेट हो जाए मतलब कि एविडेंस से के एकॉर्डिंग कंफर्म हो जाए कि हैं यह सही जैसे की यूनिवर्स में गलेक्सी कौन कौन सी है जैसे मिल्की वी गलेक्सी एंजिसे बहुत सारी गलेक्सी है यह सब जो इसका जो रिलेटरकी होती है वो are क result अपने आपको सिर्फ एक कंट्री का सिटिजन नहीं मानता बल्कि पूरे वर्ड का सीटिजन मानता है वह होता है कॉस्मोपॉलिटन यह एड़्यक्तिव है इसका मतलब होता है शर्वदेशी है रेक्षैसर, जिसमें दो लाइन उपने गोविन्लियों बताए That can be believed & trusted एक ऐसी चीज जिस पर believe किया जा सकता है ट्रस्ट किया जा सकता है वो होते credible या adjective है इसका मतलब होता है विश्वशनिया जैसे कि vocab study में जो भी information दी जाती है वो credible होती है मतलब कि इसमें ट्रस्ट किया जा सकता है a person who readily believes other easily एक ऐसा victory जो कि दूसों पर बहुत हिल्दी भरोसा कर लेता है वह होता है credulous यह adjective है इसका मतलब होता है भोला बाला जैसे कि जो छोटे बच्चे होते हैं वो credulous होते हैं जैसे हमें इतना credulous नहीं होना चाहिए कि कोई भी हम लोगों के साथ fraud कर दे a system of religious belief मतलब कि धार्मिक belief का जो system होता है वह होता है creed यह noun है इसका मतलब होता है शंप्रदा है जैसे कि इंडिया में बहुत सारी creed system है हिंदू, muslim, sikh, इसाई लेकिन उसके बावजूद भी creed के basis पर partiality कभी नहीं करनी चाहिए turning point of danger ऐसी चीज जो एक्डम danger की तरब जा रही हो जो संकट या कर्थिनाई का time होता है वह होता है crisis यह noun होने इसका मतलब होता है संकट जैसे कि corona time में economic crisis आ गया था economy जो हो एक्डम danger की ओर जा रही थे principle by which anything can be judged एक ऐसा principle जिससे किसी चीज को judge किया जा सकता है वह होता है criteria यह noun होने इसका मतलब होता है map dund जैसे कोई निर्णाई लेते समय या आप किसी विचार करते समय जो project इस तर होता है level होता है वह होता है one who finds nothing good in anything जो किसी भी πी चीज में कुछ अच्छा नहीं धोंटा पर फीक्टि में कुछ अच्य चीज नहीं धोंटा हो क्या होता है उसका при आंसर को comment box में नहीं One who finds nothing good in anything एक ऐसा विक्ति जो कि दूसरों में कुछ अच्छाई नहीं धोड़ता है वह होता है क्रिटीक या ना होने इसका मतलब होता है आलोचक जैसे कि एलेक्शन में आपोजिशन पार्टी के जो लीडर होते हैं एक ऐसा डिवाइज या फिर विक्ति जो की कोड को इनकोड करता है या फिर डिकोड करता है वह होता है क्रिप्टोग्राफर या ना होने इसका मतलब होता है कोड लेकर Incode मतलब की Normal Language से Coding Language में करना और Decode मतलब की Coding Language से Normal Language में करना Guilty of the Crime जिसने Crime किया होता है वह होता है Culpable यह Adjectives का मतलब होता है Aparatic जैसे कि जब यह Proof हो जाता है कि वह क्ति Culpable है तब जज उसे Punishment देते हैं The Ideas, Customs and Social Behavior आप पर्टिकुलर People or Society किसी एक व्यक्ति यह पर सुसाइटी का जो कस्टम होते है आडियाद होते हैं समाजिक Behavior होता है रीति दिवाद होते है वह होता है Culture यह नाउने इसका मतलब होता है शंस्कृति जैसे कि Indian Culture, Western Culture A Person in Charge आप म्यूजियम एक ऐसा व्यक्ति जो कि म्यूजियम का चार्ज समालता है वह होता है Curator यह नाउने इसका मतलब होता है शंग्राले अध्यच